आज का पाठ है मेरा नया बचपन। यह एक कविता है जिसे सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने लिखा है। इस कविता की व्याख्या और उसके बाद कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी हम इस पाठ में करेंगे। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, जीवन का सबसे सुंदर समय बचपन का होता है। जीवन की यह अवस्था तनाव से मुक्त होती है, चिंता नहीं होती है, खेलने कूदने में समय गुजर जाता है और बीती यादों को कवयित्री ने यहाँ पर अभिव्यक्त किया है। बचपन के उस मधुर समय को याद करते हुए यहाँ अपने मन की बातें लिखी हैं और साथ ही साथ यह भी बताया कि उनकी छोटी बिटिया के बचपन में उन्होंने अपने स्वयं के नए बचपन को महसूस किया है। इस कविता के द्वारा हमें यह भी संदेश देने की कोशिश की है कि बचपन को सहजता के साथ जीना चाहिए। अब बच्चे तो बचपन में इस बात को समझ नहीं पाते, लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमें अपने बच्चों में उस बचपन को जीना आना चाहिए। इस कविता की भाषा, पूरी कविता की भाषा खड़ी बोली है, सरल है, कविता में प्रवाह है और आसानी से समझ में आने वाली है। अलंकारों का बहुत अधिक प्रयोग नहीं हुआ है। सुभद्रा जी ने जो कविताएँ लिखी हैं उनमें या तो वीर रस की प्रमुखता है और या फिर वात्सल्य रस की। इस कविता में वात्सल्य रस की प्रमुखता है। और अब हम कविता शुरू करते हैं। पहले हम ये कविता की चार पंक्तियाँ पढ़ते हैं। बार बार आती है मुझको ये मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी, चिंता रहित खेलना खाना, वह फिरना निर्भय स्वच्छंद, कैसे भूला जा सकता है बचपन का अतुलित आनंद। तो यहाँ जो कठिन शब्द हैं उसमें आप निर्भय यानी भय रहित, स्वच्छंद अर्थात आज़ादी से, और अतुलित जिसकी तुलना ना की जा सके। और इस तरह यहाँ इन चार पंक्तियों में जो कुछ शब्द आपसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न में या अति लघु उत्तर में भी पूछ सकते हैं कि चिंता रहित में कौन सा प्रत्यय है, रहित प्रत्यय है। इसी तरह एक और शब्द है निर्भय, जिसका आपको उपसर्ग पूछा जा सकता है, तो उपसर्ग और मूल शब्द को अलग करना आपको आना चाहिए। अतुलित वाक्यांश किस वाक्यांश के लिए है एक शब्द है, ऐसे भी पूछा जा सकता है, या वाक्यांश दिया जा सकता है उसके लिए एक शब्द पूछा जा सकता है।
यहाँ पर प्रसंग में आप लिख सकते हैं कि कवयित्री ने अपने बचपन को याद करते हुए अपने मन के भाव व्यक्त किए हैं और संदर्भ आप जानते हैं, किताब का नाम और पाठ का नाम लिखेंगे। व्याख्या में आप इस प्रकार लिख सकते हैं कि इस पद्यांश में कवयित्री कहती हैं, हे बचपन, मुझे बार बार तेरी याद, मधुर याद आती है। तू तो मेरी सारी मस्ती और मेरे जीवन की सारी खुशी अपने साथ ही ले गया है। आगे भी कहती हैं, चिंता रहित खेलना खाना वह फिरना निर्भय स्वच्छंद। मेरा बचपन इतना मधुर था कि उसमें बिना किसी चिंता के मैं खेला करती थी, खाया करती थी और बिना किसी डर के घूमा फिरा करती थी। आगे भी कहती हैं, कैसे भूला जा सकता है बचपन का अतुलित आनंद। बचपन का बिताया हुआ वह सुखमय समय मैं कैसे भुला सकती हूँ। तो विशेष में आप, मैंने अलंकार बता दिए बार बार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, मुझको मधुर अनुप्रास अलंकार है, खेलना खाना में अनुप्रास अलंकार है और अतुलित आनंद में अनुप्रास अलंकार है और खड़ी बोली है, शब्दावली सरल और मधुर है, भावानुकूल है। बचपन के स्वच्छंद समय का उन्होंने स्मरण किया है। अगली चार पंक्तियां हम पढ़ते हैं। ऊंच नीच का ज्ञान नहीं था, छुआछूत किसने जानी, बनी हुई थी वहां झोंपड़ी और चीथड़ों में रानी, किए दूध के कुल्ले मैंने, चूस अंगूठा सुधा पिया, किलकारी किल्लोल मचाकर सूना घर आबाद किया। तो यहाँ आप देखें इन चार पंक्तियों में जो बचपन की सरलता है, बचपन का सरल जीवन है, उसका वर्णन किया है। वे कहती हैं कि बचपन में उन्हें ऊंच नीच का बिल्कुल भी ज्ञान नहीं था, किसे छूना चाहिए, कौन अस्पृश्य है, इसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं थी। वे कहती हैं कि खेल खेलते हुए वे एक झोंपड़ी बनाती थीं और उसमें चीथड़ों में लिपटी गुड़िया, जिसे वे गुड़िया रानी कहती थीं, गुड़िया वाले खेल खेला करती थीं। अब चीथड़ों में रानी का अर्थ ये, देखिए पहले प्लास्टिक की गुड़िया और बारबी वगैरह इनका चलन नहीं हुआ करता था, तो बच्चों को खेलने के लिए, लड़कियों को खासकर जो खेलने के लिए गुड़िया बनाई जाती थी वो घरों में ही बनाई जाती थी। मम्मी पुराने कपड़ों के से गुड्डे गुड़िया बना दिया करती थी। तो वही बात यहाँ पर बताने का प्रयास किया गया है कि जैसे अन्य बच्चे खेला करते थे वैसे ही उन्होंने भी अपने बचपन में बच्चों वाले गुड़िया के, झोंपड़ी बनाने के खेल खेले हैं। आगे वे कहती हैं, किए दूध के कुल्ले मैंने। अब।
किए दूध के कुल्ले मैंने, इसका अर्थ है कि उन्होंने अपने बचपन में भरपूर दूध पिया है। इसका आशय यह है कि उनके घर में संपन्नता थी, समृद्धि थी और ऐसे संपन्न घर में वे पली बढ़ी और उनका बचपन बहुत ही सुखमय बीता, क्योंकि उन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं थी। दूध के कुल्ले उन्होंने किए, इसका अर्थ सीधा अर्थ नहीं है कि मुंह से निकाल दिया, इसका अर्थ है कि उन्होंने भरपूर दूध पिया। अगली पंक्ति, चूस अंगूठा सुधा पिया। यहाँ वे कह रही हैं कि मैंने अंगूठा चूस कर उसके अमृत जैसे स्वाद को भी बचपन में चखा है। कहने का अर्थ है कि अंगूठा चूसना बच्चों की एक स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है और उन्होंने अपनी वृद्धि में यानी अपने विकास में उस चरण का भी आनंद लिया है, अर्थात उनका विकास स्वाभाविक विकास हुआ है और अन्य बच्चों की तरह उन्होंने उनके भीतर भी यह स्वाभाविक प्रवृत्ति थी। किलकारी किल्लौल मचाकर सूना घर आबाद किया। बच्चे जब खुशी से चीखते हैं तो हम उसको किलकारी या किल्लौल कहते हैं। तो बच्चों की ऐसी आवाज़ें हर किसी के मन को प्रसन्न कर देती हैं। और यहाँ जो मुहावरा है सूना घर आबाद करना, अर्थात घर में चहल पहल पैदा कर देना है, घर में चहल पहल होना। तो कवयित्री कहती हैं कि मैंने खुशी हंसी खुशी की चीखें मारकर, किलकारियाँ मारकर अपने सूने घर में आनंद और उल्लास को भर दिया। विशेष में आप लिख सकते हैं कि बचपन का, बचपन के जीवन का बहुत ही स्वाभाविक चित्रण किया है। भाषा सरल है, प्रवाह है भाषा में, गीतात्मकता है, खड़ी बोली है और अनुप्रास अलंकार ऊंच नीच में है, किलकारी किल्लौल में है और झोंपड़ी और चीथड़ों में है। इसके अतिरिक्त द्वंद्व समास आपको ऊंच नीच में मिलेगा और इसका विग्रह करेंगे तो ऊंच या नीच होगा। और मुहावरे का प्रयोग इन्होंने किया है, सूना घर आबाद करना। स्वभावोक्ति अलंकार है और गुण माधुर्य है। अगली पंक्तियों को पढ़ते हैं। रोना और मचल जाना भी क्या आनंद दिलाते थे, बड़े बड़े मोती से आंसू जयमाला पहनाते थे। मैं रोई माँ काम छोड़कर आई, मुझको उठा लिया, झाड़ पोंछ कर चूम चूम कर गीले गालों को सुखा दिया। दादा ने चंदा दिखलाया, नैन नीर युत दमक उठे, धुली हुई मुस्कान देख सबके चेहरे चमक उठे। वह सुख का साम्राज्य छोड़कर मैं मतवाली पड़ी हुई, लुटी हुई ठ, कुछ ठगी हुई सी दौड़ द्वार पर खड़ी हुई।
तो इन पंक्तियों में कवयित्री ने बाल सुलभ क्रियाओं का बहुत ही स्वाभाविक चित्रण किया है और साथ ही साथ यौवन आगमन के विषय में भी बताया है। तो वे कह रही हैं कि बचपन में रोना और मचल जाना बच्चों की स्वाभाविक क्रियाएँ होती हैं, क्योंकि वे अपनी बात को ठीक से बता नहीं पाते और अक्सर अपनी ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए या उन्हें जब किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो अपनी ओर ध्यान खींचने के लिए वे रोया करते हैं या फिर किसी चीज़ के लिए ज़िद करते हैं तब रोया करते हैं। तो वे कहती हैं बचपन में रोना और मचल जाना बहुत खुशी दिया करता था। जब वे रोती थीं तो आँखों से आँसू जो मोती जैसे प्रतीत होते थे वे गालों से ढुलकते हुए, गले से होते हुए छाती पर ऐसे फैल जाते थे, लगता था कि जैसे जयमाला पहनी हुई हो। और वे कहती हैं कि जैसे ही मैं रोती थी, रोना शुरू करती थी तो माँ काम छोड़कर आ जाती थी और मुझे गोद में उठा लेती थी, झाड़ पोंछ कर और प्यार से पुचकार कर मेरे आंसुओं से हुए जो गीले हैं गाल उनको सुखा दिया करती थी। दादा कैसे मनाते थे? दादा उन्हें चंदा दिखाते थे। आकाश में खिले हुए चाँद को देखकर उनकी जो आँखें आंसुओं से भरी हुई हैं, सजल नेत्र हैं, वे चमक उठते थे। क्यों चमक उठते थे? आश्चर्य से और कौतूहलवश चमक उठते थे, क्योंकि जो बच्चे होते हैं उन्हें बड़ी अचरज की चीज़ लगती है कि आकाश में सब ओर तो अंधेरा है और बस चाँद चमक रहा है। तो वही उनके मन में भी सवाल उठा करते थे और शायद उसी के वशीभूत वे आश्चर्य से उसे देखती थी और उनकी आँखों में चमक आ जाती थी। और बच्चे का जब ध्यान बट जाता है तो वह रोना भूल जाता है। तो वही उनके साथ भी होता था और चाँद को देख के वे प्रसन्न हो जाती थी और मुस्कुराने लगती थी। उनकी यह स्वच्छ मुस्कान देखकर, यह धुली हुई अर्थात निर्मल मुस्कान देखकर घर के सभी लोग प्रसन्न हो जाते थे। यहाँ इन्होंने कहा चेहरे चमक उठे, अर्थात प्रसन्न हो जाते थे सभी के सभी, क्योंकि वे सभी की लाडली थीं। आगे भी कहती हैं कि वह सुख का साम्राज्य छोड़कर मैं मतवाली बड़ी हुई, लुटी हुई कुछ ठगी हुई सी दौड़ द्वार पर खड़ी हुई। तो यहाँ द्वार यौवन अवस्था का द्वार है और वे ये बताना चाह रही हैं कि जब बचपन उनसे छूटने लगा, अर्थात उनकी आयु बढ़ने लगी, तो जैसे जैसे वे बड़ी हो रही थीं उन्हें जवानी की मस्ती ने, यानी यौवन अवस्था की मस्ती ने घेर लिया और उस मस्ती में वे बचपन को पीछे छोड़ आई। जो सुख का साम्राज्य था, उस बचपन के समय को वे पीछे छोड़ आई, वह उनसे छूट गया। और आगे वे कहती हैं, जब यौवन अवस्था के दरवाजे पे वे आकर खड़ी हुई, तब उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि बचपन का छिन जाना कुछ ऐसी अनुभूति दे रहा था कि जैसे वे लुट गई हैं, उनसे कुछ ठग लिया गया है। अब इसका विशेष हम देखेंगे कि बचपन की मधुर यादों को बहुत ही सुंदर शब्दों में अभिव्यक्त किया है तथा बाल मनोविज्ञान का बहुत ही स्वाभाविक चित्रण किया है। मुहावरों का भी प्रयोग किया गया है। भाषा खड़ी बोली है, भाषा में प्रवाह है, गीतात्मकता है और साथ ही इसमें अलंकार में अनुप्रास अलंकार कई स्थानों पर है और गीले गालों, चेहरे चमक, नैन नीर और कोई रह गया हो तो आप देखिए। और उपमा अलंकार मोती से आंसू में है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार बड़े बड़े चूम चूम कर में है, द्वंद्व समास का उदाहरण है, झाड़ पूंछ, झाड़ और पूंछ इसका विग्रह होगा। और इस तरह से यह अंश यहाँ समाप्त होता है।
इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ और आप इसे मेरे यूट्यूब चैनल Alpana Verma पर देख सुन रहे हैं।
अगली पंक्तियों में कवयित्री ने किशोरावस्था आने का भावपूर्ण वर्णन किया है। वे कहती हैं, बचपन बीत गया और अब उन्होंने किशोरावस्था में कदम रखा है। लाज भरी आंखें थी मेरी, मन में उमंग रंगीली थी। तो जैसा हम जानते हैं कि हर किशोर किशोरी की दुनिया सपनों की दुनिया होती है, रंगीन दुनिया होती है। उनके मन में न जाने क्या क्या उमंगें होती हैं, क्या क्या कर गुजरने की उनकी तमन्नाएं होती हैं। तो ऐसी ही कुछ भावनाएं उनके मन में भी थी। कहती हैं कि लाज भरी आंखें थी मेरी, मन में उमंग रंगीली थी कि जब मैं किशोरावस्था में आई तब मेरी आंखें भी शर्म से भरी हुई थीं, लज्जा से भरी हुई थी। मेरे मन में उमंग यानी उल्लास, उत्साह, मेरे मन में सरस उल्लास और उत्साह भरा हुआ था। तान रसीली थी कानों में मैं चंचल छैल छबीली थी। अब यौवन की उमंग से उनके कानों में रस भरे स्वरों की गुंजार होने लगी और वे कहती हैं कि उनमें चंचलता आ गई और उनका रूप लावण्यमयी हो गया।
दिल में एक चुभन सी थी, यह दुनिया अलबेली थी। अब कौन सी दुनिया अलबेली है यहाँ? यौवन अवस्था की दुनिया, यौवन की दुनिया। तो वे कहती हैं कि उस आयु में, उस उम्र में, उनके मन में कहीं कुछ खटकता सा था, कुछ चुभता सा था, कुछ कचोटता सा था। वह क्या था कि वह क्या कसक थी, किस बात की चुभन थी? वह बचपन के बीत जाने की चुभन थी। और आगे वे कहती हैं, यह दुनिया अलबेली। कौन सी दुनिया? यह नई दुनिया जिसमें उन्होंने अभी कदम रखा है। नव यौवन के आने से अब यह नई दुनिया बहुत ही अनोखी लग रही थी। मन में एक पहेली थी। उनके मन में इस नव यौवन के आगमन के बाद से ही जीवन को लेकर तरह-तरह के प्रश्न उठने लगे। तो जीवन को लेकर उनके मन में तरह-तरह के भाव आया करते थे। यह जीवन, आगे का जीवन एक पहेली की तरह लगता था और मैं सबके बीच अकेली थी। यह कहने का अर्थ है कि वे आत्मकेंद्रित होती जा रही थीं। सबके साथ होते हुए भी वे अपने आप को अकेला महसूस करती थीं। विशेष में आप लिख सकते हैं कि एक किशोरी के मन के भावों का बहुत ही सुंदर चित्रण किया गया है। भाषा सरल है और भाषा में प्रवाह है। भाषा खड़ी बोली है, गुण माधुर्य है और अनुप्रास अलंकार चंचल छैल छबीली में है। आगे की जो पंक्तियाँ हैं उनमें कवयित्री ने बचपन के फिर से लौट आने की अभिलाषा को व्यक्त किया है। क्या कहती हैं वे? वे कहती हैं, मिला यानी मिल गया, खोजती थी जिसको हे बचपन ठगा दिया तूने, अरे जवानी के फंदे में मुझको फंसा दिया तूने। तो वे कह रही हैं कि हे बचपन, बचपन को संबोधित करते हुए कि तुम मुझे मिले, तुम्हें मैं खोज रही थी, तुम मुझे मिले, परंतु तुमने मुझे छोड़ दिया और इस तरह से मुझे तुमने ठगा है। और यौवन अवस्था में आने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि बचपन ने ही जवानी के फंदे में मुझे फंसा दिया है। माना मैंने युवा काल का जीवन खूब निराला है, आकांक्षा पुरुषार्थ ज्ञान का उदय मोहने वाला है। तो वे कहती हैं कि वे ये जानती हैं, इस बात को मानती हैं कि जीवन में यौवन काल सबसे अधिक निराला होता है, अनोखा होता है, क्योंकि इसी समय मन में अभिलाषाएँ जागती हैं, पुरुषार्थ जागता है, ज्ञान का उदय होता है और इन सभी के कारण व्यक्ति उस समय के मोह में बंध जाता है, अर्थात माया मोह में फंस जाता है। आगे वे कहती हैं कि किंतु यहाँ झंझट है भारी, युद्ध क्षेत्र संसार बना, चिंता के चक्कर में पड़कर जीवन भी है भार बना। वे कहती हैं कि यह अवस्था जीवन रूपी संसार का रण क्षेत्र है और यहाँ जो इस यौवन के कारण, यौवन अवस्था के कारण जो मोह माया उत्पन्न होती है, ये बहुत बड़ा झंझट है और इसी के कारण चिंता उत्पन्न होती है। चिंताओं में मनुष्य पड़ जाता है और अपने जीवन को भार समझने लगता है। जीवन संघर्षों से जूझते हुए उसे अपना जीवन भार लगने लगता है। आगे की पंक्तियों में वे कह रही हैं कि आजा बचपन, बचपन को संबोधित करते हुए कहती हैं कि ये बचपन तू फिर से आजा, एक बार फिर दे दे अपनी निर्मल शांति, तो एक बार फिर से मुझे वह निर्मल शांति दे दे, व्याकुल व्यथा मिटाने वाली वह अपनी प्राकृत विश्रांति, और जो तुम्हारी स्वाभाविक विश्राम और सुख आराम प्रदान करने वाली शांति है उसे मुझे दे दे, ताकि मैं इन सांसारिक दुखों को और अपने मन की बेचैनी को मिटा सकूँ। तो यहाँ विशेष में आप लिख सकते हैं कि यौवन अवस्था को उन्होंने जीवन संघर्षों की अवस्था बताते हुए यहाँ पर अपने मन के भाव अभिव्यक्त किए हैं और यौवन अवस्था की अपेक्षा उन्होंने बचपन को अधिक शांतिदायक बताया है। भाषा खड़ी बोली है, भाषा में प्रवाह है, सरलता है, सरसता है, गीतात्मकता है और अलंकार में व्याकुल व्यथा में और प्राकृत विश्रांति में अनुप्रास अलंकार है। युद्ध क्षेत्र संसार में रूपक अलंकार है। अब जो पंक्तियाँ हम पढ़ने जा रहे हैं उनमें कवयित्री ने अपनी बेटी के रूप में खोया हुआ बचपन फिर से प्राप्त करने का भाव व्यक्त किया है। वे कहती हैं, वह भोली सी मधुर सरलता, वह प्यारा जीवन निष्पाप, निष्पाप अर्थात बिना पाप के, जिसमें कोई पाप नहीं, कोई बुराई नहीं, क्या आकर फिर मिटा सकेगा तू मेरे मन का संताप। संताप का अर्थ कष्ट। और किसे कह रही हैं क्या, क्या आकर फिर मिटा सकेगा, यह प्रश्न किससे कर रही हैं? अपने बचपन से।
वे कहती हैं कि हे बचपन, उस बाल्यावस्था में जब जीवन में बहुत ही भोलापन था, मधुरता थी, सरलता थी और वह जीवन जो बुराइयों से दूर था, वह बहुत ही प्यारा जीवन था। क्या फिर से बचपन मुझे वापस मिल सकेगा? क्या वह फिर से आकर मेरे मन के कष्टों को मिटा सकेगा? मैं बचपन को बुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी। नंदनवन सी फूल उठी वह छोटी सी कुटिया मेरी। नंदनवन किसका वन है? देवों के राजा इंद्र। तो देवराज इंद्र का जो बागीचा है, बाग है, वह नंदनवन कहलाता है और वहाँ बहुत ही सुंदर सुंदर फूल होते हैं। कवियत्री कहती हैं कि मैं तो बचपन को याद ही कर रही थी, अपने जीवन में फिर से लौटाने के लिए कह रही थी, बुला रही थी कि मेरी बेटी मेरे जीवन में आई, यानी उनकी बोल उठी बिटिया मेरी, अर्थात बेटी के स्वर गूंजे, कहने का अर्थ है उनके जीवन में उनकी बेटी का आगमन हुआ। उसके आने से उनकी छोटी सी कुटिया नंदनवन सी फूल उठी, अर्थात जैसे नंदनवन के सुंदर फूलों को देखकर मन को आनंद प्राप्त होता है, ऐसे ही बिटिया के आने पर घर में आनंद छा गया या घर खुशियों से भर गया। हम कह सकते हैं कि इन पंक्तियों के माध्यम से कवयित्री यह कहना चाहती हैं कि अपनी बिटिया के रूप में उन्होंने अपने बचपन को फिर से पा लिया। अलंकार, अनुप्रास अलंकार आकर फिर मेरे मन और उपमा अलंकार इस पंक्ति में है, नंदनवन सी फूल उठी वह छोटी सी कुटिया मेरी। अब जो पंक्तियाँ हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें कवयित्री ने अपनी बेटी के बचपन का चित्रण किया है और बाल सुलभ चेष्टा का भी बहुत ही स्वाभाविक चित्रण किया है। वे कहती हैं, माँ ओ कहकर बुला रही थी, मिट्टी खाकर आई थी। मेरी बेटी ओ माँ कहकर मुझे बुला रही थी, वह मिट्टी खाकर आई थी। थोड़ी सी मिट्टी उसके मुंह में थी और थोड़ी उसके हाथ में थी जिसे वह मुझे खिलाने के लिए आई थी। पुलक रहे थे अंग दृगों में, दृग मीन्स आंखें, पुलक का अर्थ होता है खुशी से रोमांचित, पुलक रहे खुशी से रोमांचित हो रहे थे। दृगों में कौतूहल, कौतूहल का अर्थ है जिज्ञासा, छलक रहा था। मुंह पर थी आह्लाद, लालिमा, लालिमा जो खुशी के मारे जो लाल हो जाते हैं गाल, आह्लाद प्रसन्नता, विजय गर्व था झलक रहा।
तो इन पंक्तियों में हम देखते हैं कि बच्चे छोटी-छोटी उपलब्धियों पर खुश हो जाते हैं, चाहे वे मिट्टी खाना और खिलाने जैसा कोई बाल सुलभ कार्य हो। तो ये सब बच्चों की स्वाभाविक चेष्टाएँ हैं, मिट्टी खाना, मिट्टी खिलाना और फिर उस पर गर्व महसूस करना। तो वे कह रही हैं कि जब वह मिट्टी खिलाने के लिए लाई, खुद खा कर आई और अपनी माँ को मिट्टी खिलाने के लिए लाई, तो प्रसन्नता से उसके अंग पुलकित हो रहे थे और उसकी आँखों में जिज्ञासा थी। उसके चेहरे पर उल्लास की लालिमा दिखाई दे रही थी और साथ ही साथ विजय का गर्व भी झलक रहा था। कहने का अर्थ है कि मिट्टी खाना और माँ को भी मिट्टी खिलाने की इस बाल सुलभ चेष्टा पर उसे प्रसन्नता और गर्व का अनुभव हो रहा था। अगली पंक्तियों में उन्होंने अपनी बेटी से हुई बातचीत का और उसकी सुंदर छवि का वर्णन किया है। तो वे कहती हैं कि मैंने पूछा, यह क्या लाई? बोल उठी, माँ खाओ। हुआ प्रफुल्लित हृदय खुशी से मैंने कहा, तुम खाओ। कवयित्री कहती हैं कि जब उन्होंने अपनी बेटी से पूछा कि तुम ये क्या लाई हो, तो उसने कहा कि माँ तुम भी इस मिट्टी को खाओ। और उसकी तोतली, क्योंकि खाओ को काओ लिखा है, बच्चे तुतला कर बोलते हैं, तो वही तोतली बो, बोली यहाँ पर उन्होंने काओ लिखा है। तो उसकी तोतली बोली सुनकर मन बहुत प्रसन्न हुआ और उन्होंने खुशी से कहा, प्रसन्नता से कहा कि तुम ही खाओ। आगे भी कहती हैं, पाया मैंने बचपन फिर से बचपन बेटी बन आया, उसकी मंजू मूर्ति देखकर मुझमें नवजीवन आया। नवजीवन, नया जीवन। तो बेटी का यह व्यवहार, मिट्टी खाने और मिट्टी खिलाने का, इसे देखकर कवयित्री को ऐसा लगा जैसे कि उनका खोया हुआ बचपन बिटिया के रूप में फिर से उन्हें मिल गया है और उसकी मंजू और उसकी सुंदर मनोरम बाल मूर्ति देखकर उन्हें ऐसा लगा जैसे कि उनका यह नया जीवन है या उन्हें नए जीवन की आनंद अनुभूति होने लगी। कहने का अर्थ है कि अपनी बेटी की जो ये बाल सुलभ चेष्टाएँ और क्रीड़ा कौतुक उन्होंने देखा, उसे देखकर उन्हें फिर से बचपन की मीठी अनुभूति होने लगी और उन्हें ऐसा लगा जैसे कि उन्हें नया जीवन मिल गया है।
अलंकार इसमें आ, क्या लाई में यह वर्ण की आवृत्ति है, अनुप्रास अलंकार है और मैंने बचपन में अनु अनुप्रास अलंकार है, बचपन बेटी बनाया में अनुप्रास है, मंजू मूर्ति में अनुप्रास है और प्रश्न अलंकार पहली पंक्ति में है जहाँ वे प्रश्न कर रही हैं। तो कविता की अंतिम पंक्तियाँ हम पढ़ते हैं और इन पंक्तियों में उन्होंने अपनी बेटी के रूप में मिले नए बचपन का भावपूर्ण वर्णन किया है। वे कहती हैं, मैं भी उसके साथ खेलती खाती हूँ, तुतलाती हूँ, मिलकर उसके साथ स्वयं भी मैं बच्ची बन जाती हूँ। कि जब वह तुतलाकर मुझसे बात करती है तो मैं भी उसी की तरह तोतली वाणी में बात करने लगती हूँ और उसी के साथ खेलती हूँ और खाती हूँ और इस तरह उसके साथ मिलकर मैं भी बच्ची बन जाती हूँ, अर्थात बचपन को फिर से जी लेती हूँ। जिसे खोजती थी बरसों से, अब जाकर उसको पाया, भाग गया था मुझे छोड़कर वह बचपन फिर से आया। तो वे कहती हैं कि अपने खोए हुए, अर्थात जो बीते हुए बचपन को वे खोज रही थी, ढूंढ रही थी, वह बचपन अब जाकर उन्हें मिल गया है। जो बचपन उन्हें छोड़कर भाग गया था वही अब उनके जीवन में फिर से आ गया है। अर्थात बेटी के रूप में उन्हें अपने बीते हुए बचपन का आनंद फिर से अनुभव करने का अवसर मिल गया है। विशेष में आप लिख सकते हैं कि एक माँ अपनी बेटी के रूप में बचपन को पाकर और उसी की तरह बच्ची बनकर उसके साथ कुछ समय बिताकर जो आनंद की अनुभूति करती है, उसकी बहुत ही सुंदर अभिव्यक्ति की गई है। और स्वभावोक्ति अलंकार इसमें है, अनुप्रास खेलती खाती में है और मानवीकरण अंतिम पंक्ति में है। और इसके साथ ही यह लंबी कविता यहाँ पर समाप्त होती है। अब हम कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखते हैं।
कवयित्री को बार बार क्या याद आती है? युवा काल का जीवन, बचपन की मधुर याद, मन का संताप या जीवन खूब निराला है। तो इसमें बहुत आसान है सेलेक्ट करना, बचपन की मधुर याद, कोई कंफ्यूजन नहीं। बचपन में कवयित्री के रोने पर काम छोड़कर कौन आई, ये भी एकदम डायरेक्ट प्रश्न है। कवयित्री की सहेली तो नहीं आई थी, कवयित्री की दादी भी नहीं आई थी, ना उनकी बहन आई थी, कवयित्री की माँ आई थी। तो उत्तर होगा ब, कवयित्री की माँ।
तीसरा है, सूना घर आबाद होता है। विकल्प हैं अतिथियों के आने से, बच्चों की किलकारियों से, बच्चों के लड़ने झगड़ने से या सभा समारोह से। हमें याद रखना है कि कविता के अनुसार, कविता में जो बातें कही गई हैं, जो प्रसंग दिए गए हैं, उन्हीं के अनुसार हमें सही उत्तर ढूंढना है। तो कविता के अनुसार कौन सा उत्तर होगा? बच्चों की किलकारियों से। तो यह आंसर इसका सही होगा कि बच्चों की किलकारियों से सूना घर आबाद हो जाता है। चौथा, रोते बच्चे की आंखें भी चमक उठती हैं। अब यहाँ जो विकल्प दिए हैं वो भी कंफ्यूज करने वाले हैं, क्योंकि माँ की गोद पाकर भी बच्चा चुप हो जाता है, बच्चों के साथ खेल कर भी बच्चा चुप होता है, उसकी आंखों में चमक आ जाती है जब वो कोई नया खिलौना देखता है और चांद को देखकर। तो यहाँ हमें कविता को याद करते हुए उसमें क्या प्रसंग था और कब ऐसी स्थिति आई थी, उसे ही ध्यान में रखकर उत्तर को चुनना है। रोते हुए बच्चे की आंखें भी चमक उठती हैं कब? जब वह चांद देखता है, तब उसकी आंखों में जिज्ञासा का भाव आता है और चमक आ जाती है कि अरे क्या चीज़ देख ली, आश्चर्य से। पांचवा, बड़े होने पर कवयित्री ने अनुभव किया मानो सुख का साम्राज्य लुट गया हो, सुख का साम्राज्य मिल गया हो, या फिर जीवन का अनमोल आनंद पा लिया हो, जीवन की वास्तविकता जान ली हो। बड़े होने पर कवयित्री ने कविता के अनुसार हमें उत्तर ढूंढना है, क्योंकि बाकी सारे इनमें से कुछ आपको सही भी लगे, जीवन की वास्तविकता उसने जान ली, बड़े होने पे सभी को ऐसा एहसास होता है। लेकिन यहाँ कवयित्री ने क्या अनुभव किया था? उसने अनुभव किया था कि सुख का साम्राज्य लुट गया हो। पहला उत्तर इसका सही होगा। रचनाकार को किसकी याद आती है? किसकी याद आती है? मस्ती की, स्वच्छंदता की, बचपन की, चिंता मुक्त रहने की। अब आपको इसमें सभी सही लगेंगे, लेकिन जो सबसे ज़्यादा सटीक है वह है बचपन, क्योंकि बचपन में मस्ती भी आ जाएगा, स्वच्छंदता भी आ जाएगी और चिंता मुक्त रहने की अवस्था भी आ जाएगी। तो हम किसी एक को नहीं चुनकर जिसमें ये तीनों ही आ जाते हैं वह है बचपन। तो कवयित्री को बचपन की याद आती है। यह ग आपको चुनना है। अगला प्रश्न, बचपन का आनंद किस प्रकार का आनंद है? तो अब यहाँ जो चार विकल्प दिए हैं, अनंत आनंद, परम आनंद, चरम आनंद, अतुलित आनंद। तो यहाँ हमें आंसर क्या सेलेक्ट करना है? जो कविता के अनुसार है, अतुलित आनंद। प्रत्येक व्यक्ति का बचपन निम्न में से किसे नहीं जानता? स्वच्छंदता, चिंता रहित होना, खेलना कूदना या ऊंच नीच का भेद। तो ये तो आसान है, प्रत्येक व्यक्ति का बचपन ऊंच नीच का भेद नहीं जानता, सभी बच्चे मिलकर खेला करते हैं। सुधा शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो इनमें से आप देखिए, दूध, पानी, मधु, अमृत, कौन सा है समान अर्थ? अमृत। अमृत इसका सही उत्तर है। कवयित्री की कुटिया नंदनवंशी क्यों फूल उठी है? बिटिया के आने से या फिर उसके बोलने से या फिर उसके भोलेपन से? अब यहाँ तीन विकल्प हैं और तीनों ही हमें सही लग रहे हैं। कविता को आप फिर से पढ़िए, कविता में साफ-साफ लिखा है बिटिया के बोलने से नंदनवंशी उसकी छोटी कुटिया फूल उठी, यही तो लिखा था। तो आपको ये तीनों आपको सही लग रहे हैं, लेकिन जो कविता में सबसे ज़्यादा सटीक है उसी को आपको सेलेक्ट करना है। हम जब व्याख्या करते हैं तो बहुत सी बातें बोलते हैं कि बिटिया के आने से, बिटिया के जन्म लेने से या बिटिया के वचन सुनने से, लेकिन हमें अब कविता की पंक्तियाँ पढ़नी है और उसको देखकर ढूंढना है कि क्या सबसे सही आंसर होगा। तो ये है बिटिया के बोलने से सही आंसर। बचपन बीत जाने से जीवन में किस चीज़ की कमी का अनुभव होता है? मस्त खुशियों का या फिर घूमने फिरने का या चिंताओं का? तो इसमें मस्त खुशियों का, तो मस्त खुशियाँ वो उसकी कमी महसूस होती है। कवयित्री बचपन से क्या मांग रही है? मन का संताप, माँ का प्यार या प्राकृत विश्रांति? तो तीनों में से जो कविता के अनुसार हमें ढूंढना है वह सही उत्तर है प्राकृत विश्रांति। बिटिया हाथ में लेकर क्या आई थी? क्या लेकर आई थी? हाथ में मिट्टी लेकर उसे खिलाने आई थी। और इसी के साथ यह पाठ अब समाप्त होता है। आशा है आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया होगा, कविता अच्छे से समझ में आ गई होगी। मिलते हैं एक नए पाठ के साथ। धन्यवाद।